Karan के सर चढ़ी Preeta की दीवानगी, Nidhi हुई ख़फ़ा। जी टीवी के लोकप्रिय धारावाहिक kundali bhagya में दिलचस्प ड्रामे की एंट्री हुई है, जहां आप सभी ने अब तक देखा कि प्रथम की गाड़ी में मोहित उसकी मां और प्रीता सृष्टि की खोजबीन में निकल जाते हैं, जबकि दूसरी ओर karan preeta के बर्थडे की तैयारियों में पूरी तरह से जुटा हुआ रहता है, जिसे देखकर Nidhi उस पर भड़क जाती है। Nidhi का मानना है कि उसके होते हुए भी karan preeta की खोजबीन कैसे कर सकता है। हालांकि karan Nidhi से इस बारे में बात करने से मना कर देता है। दूसरी ओर सृष्टि बेहद चालाकी से अपने दुपट्टे को फाड़कर रास्ते में फेंकती जाती है, जिससे प्रीता को उसे खोजने में आसानी हो। अब आने वाले एपिसोड में आप सभी देखेंगे कि Nidhi Karan को याद दिलाती है कि उसने घर के लिए बहुत कुछ किया है। Nidhi को डर है कि प्रीता के आने के बाद कहीं घर वाले उसे घर से बेघर न कर दे, किंतु Karan उससे कहता है कि प्रीता के बाद भी वह ये घर में रहेगी और उसकी जगह कोई और नहीं ले सकता। बाद में Karan Nidhi को अपनी शर्त याद दिलाते हुए कहता है कि वो पहले भी प्रीता को चाहता था और अभी भी चाहता है और आगे भी चाहता रहेगा। जबकि प्रीता राजवीर को ये बताने के लिए फ़ोन करती है कि सृष्टि का किडनैप हो गया है, लेकिन राजवीर के फ़ोन को Nidhi उठा लेती है और वो पूरी बात सुनकर बेहद खुश हो जाती है। हे भगवान, अब आगे क्या होगा? आपको क्या लगता है? हमें अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं और अधिक अपडेट प्राप्त करने के लिए बने रहे IWMBuzz के साथ।